भगवान राम का कोई विरोध कर रहा हो, भगवान राम के भव्य मंदिर का उद्घाटन और उसका विरोध करता हो, तब तो राजनीतिकरण करना ही पड़ेगा। हम लोगों ने नहीं किया है। प्रभु श्री राम के बुलावे पर सबको बुलाया गया था। और मैं तो कहता रहा हूं कि Nitish जी बिहार के मुख्यमंत्री हैं, वो भगवान राम के वंशज हैं, उनको भी जाना चाहिए। और प्रभु श्री कृष्ण के वंशज लालू प्रसाद जी हैं, इनको भी राम मंदिर की पूजा में जाना चाहिए। क्या? क्योंकि हमको शास्त्रों में बताया गया कि दोनों एक ही हैं, दोनों दो युग में आए। तो इस देश में जो हमारे सनातन है, सनातन को बचाने के लिए पूरा सनातनी खड़े हैं। और जिनको ये लगता है कि इटली से देश चलेगा, देश चलने वाला भारत के सनातन परंपरा से चलने वाला देश। यहाँ मुगल भी आए, मुगल ने लूटने का काम हमारे मंदिरों को किया, तोड़ने का काम किया, तो भी हमने ग्रहण किया। अंग्रेज 200 वर्ष तक इस देश को लूटते रहे, तो भी हमने ग्रहण किया। इसलिए सनातन सबको जो विरोध कर रहे हैं वो भी मंदिर आएंगे तो उनका स्वागत ही मंदिर करेगा।
ये मामला मंदिर से शुरू कर रही है।
नहीं नहीं, एकदम भव्य माँ काली का आस्था हमारे प्रति पूरा सनातन का है। और ममता बनर्जी जी राम मंदिर के एवज में वहाँ ये युद्ध छेड़ना चाहती हैं, वो अलग बात है। लेकिन मेरा मानना है कि हम सभी सनातन, सभी धर्म, सभी लोगों को राम मंदिर के लिए स्वागत करना चाहते हैं।
ये केजरीवाल महीने मंगलवार को कराएंगे।
नहीं कराएं, इसमें कहाँ दिक्कत है, लेकिन कथनी और करनी में फर्क नहीं होना चाहिए। कथनी और करनी में फर्क हो, एक तरफ आप भव्य राम मंदिर का विरोध करते हो और उनके भक्त हनुमान जी का कथा करते हो, इसका क्या प्रतीक होता है? यह स्पष्ट दिखाई देता है कि आपके कथनी और करनी में फर्क है। केजरीवाल जी को कथनी और करनी दोनों को एक करना चाहिए, मेरा आग्रह है।
ये ये अखिलेश यादव का बयान आया, ये बयान दी है महागठबंधन से अलग होने का, वो दबाव में दिया है। हम लोग तो उनको प्रधानमंत्री बना।
नहीं नहीं, गठबंधन में तो थी भी नहीं मायावती जी, कभी गठबंधन में जब थी 2019 में थी, और जब लोकसभा के चुनाव में समाजवादी पार्टी ने उनको धोखा दिया तब से वो अलग हुई हैं। ये कोई इंडी गठबंधन में तो मायावती जी थी नहीं। जो लोग इंडी गठबंधन में रहेंगे उनके खिलाफ ना इस तरह का भाई वो दबाव में जा सकते। और ये मैं स्पष्ट तौर पर कहना चाहता हूं कि देश में सीबीआई और ईडी का दुरुपयोग जितना कांग्रेस ने किया है, कोई दूसरा पार्टी सोच भी नहीं सकता है।